चैप्टर चल रहा था बच्चों alcohol, जो कि हम Bsc 2nd year के लिए पढ़ रहे थे, जिसमें हम पिछले वाले लेक्चर में केमिकल प्रॉपर्टीज़ पढ़ चुके थे, कैसे जो alcohol है वो रिएक्शन शो करते हैं। आज के लेक्चर में हमें टॉपिक जो पढ़ने हैं डीहाइड्रेशन पढ़ना है, उसी के अंडर में हमें वन टू शिफ्ट पढ़नी है, जिसमें आप दो टाइप पढ़ेंगे, हाइड्राइड शिफ्ट पढ़ेंगे, मेथाइल शिफ्ट पढ़ेंगे, और वो किसके अंडर में आते हैं, मतलब वो रूल जो फॉलो होता है जिसको हम सेटजेफ रूल बोलते हैं, वो हम पढ़ेंगे। सबसे पहले देखिए डीहाइड्रेशन क्या होता है। एक alcohol आप ले सकते हैं, ठीक है, alcohol चैप्टर पढ़ रहे हैं तो उसी की प्रॉपर्टीज़ हम यहाँ पे पढ़ेंगे। देखो alcohol आपके पास है और यहाँ पे आप रिएजेंट क्या-क्या ले सकते हैं। एच टू एस ओ फोर एक बहुत अच्छा डीहाइड्रेटिंग एजेंट है। टेम्परेचर के बेसिस पे रिएक्शन होगी, ये आपको ध्यान रखना है। अगर टेम्परेचर यहाँ पे कैसा होगा, अगर टेम्परेचर यहाँ पे है बच्चों 433 के आसपास, ठीक है, मतलब 433 और इससे अबव जो टेम्परेचर जाता है वहाँ पे डीहाइड्रेशन होगी। अगर इसे कम टेम्परेचर होगा तो डीहाइड्रेशन नहीं होगी, ठीक है। होगा क्या, ये, ये जो OH होगा और यहाँ का H, मतलब यहाँ का H और यहाँ का OH, यहाँ से पानी बाहर निकल जाता है और यहाँ क्या आ जाता है, डबल बॉन्ड, मतलब बन जाता है C H two double bond C H two. यही क्या है, डीहाइड्रेशन है, ठीक है, एल्कीन बन जाती है। इसका मैकेनिज्म देखिए और तीनों स्टेप याद रखने हैं क्योंकि स्टेप वाइज वो पूरे तीनों स्टेप लिखवाता है तब आपको नंबर देता है। तीनों स्टेप पता होने चाहिए किसमें क्या हुआ। सबसे पहले आप alcohol को बना लीजिए। अब क्योंकि एसिड की प्रेजेंस में ये रिएक्शन हो रही है, किसकी प्रेजेंस में, एसिड, और एसिड क्या रिलीज करता है, एच पॉजिटिव रिलीज करता है। ऑक्सीजन के पास लोन पेयर है, लोन पेयर किसको देगा, इस एच पॉजिटिव को, क्योंकि उसके पास इलेक्ट्रॉन नहीं है, ठीक है ना। तो यहाँ सबसे पहला जो स्टेप हुआ है वो है प्रोटोनेशन ऑफ alcohol. किसका प्रोटोनेशन हुआ है, alcohol का प्रोटोनेशन हुआ है। तो अब यहाँ हो क्या गया, ये बन गया है, ओ ने इलेक्ट्रॉन दिए, पॉजिटिव आया होगा और ये है एच टू, ठीक है। ऑक्सीजन पे पॉजिटिव रह नहीं सकता है। देखो ये पहला स्टेप हो चुका है, ये प्रोटोनेशन है, पहला स्टेप हो चुका है। दूसरे स्टेप में क्या होगा, यहाँ पे बनता है कार्बोकेटायन, जो कि आरडीएस स्टेप कहलाता है, रेट डिटरमाइनिंग स्टेप, आरडीएस जिसको आप बोलते हैं। ऑक्सीजन पे पॉजिटिव चार्ज स्टेबल नहीं है, ये इलेक्ट्रॉन लेके जाएगा और इस कार्बन पे आ जाएगा बच्चों पॉजिटिव चार्ज, ठीक है, क्योंकि यहाँ से पानी बाहर चला गया। जैसे ये यहाँ से बाहर जाता है तो यहाँ कुछ जो सीन बनता है वो ऐसा हो जाता है, ये एच पॉजिटिव, ठीक है। अब जो यहाँ हाइड्रोजन है, ठीक है, ये दो मान लीजिए हाइड्रोजन यहाँ है, ये एच, एच पॉजिटिव फॉर्म में जैसे थे यूं का यूं वो बाहर निकल जाता है, ठीक है, क्या है, यूं का यूं बाहर निकल जाता है एच पॉजिटिव, और जो इलेक्ट्रॉन है इस बॉन्ड के वो यहाँ डोनेट कर जाता है, तो ये कुछ बन जाएगा ऐसे C H two double bond C H two. यही क्या है, एल्कीन बन गई, और इसी को आप क्या बोलते हैं, डीहाइड्रेशन। तीनों स्टेप आपको याद रखने हैं, कौन सा रेट डिटरमाइनिंग स्टेप है जहां कार्बोकेटायन बनता है। अब मुझे ये बताओ, कार्बोकेटायन तीन, अब मान लीजिए एक प्राइमरी है, एक सेकेंडरी है और एक टर्शरी कार्बोकेटायन है, तो स्टेबल कार्बोकेटायन कौन सा होने वाला है, प्राइमरी होगा, सेकेंडरी होगा या टर्शरी? तो आपको पता होना चाहिए कि जो टर्शरी कार्बोकेटायन होता है बच्चों, जो टर्शरी कार्बोकेटायन होता है वो बहुत ज़्यादा स्टेबल होता है, क्योंकि इसको पॉजिटिव का मतलब ये है कि इसके पास इलेक्ट्रॉन नहीं है और यहाँ तीन एल्काइल ग्रुप हैं जो कि इसको इलेक्ट्रॉन दे रहे हैं, मतलब इसको सांत्वना पूरी दे रहे हैं कि अगर आपके पास इलेक्ट्रॉन नहीं है हम डोनेट करेंगे, तो थ्री डिग्री कार्बोकेटायन सबसे ज़्यादा स्टेबल होगा। तो यहाँ पे आपको एक नॉर्मल सा मैकेनिज्म था डीहाइड्रेशन का, वो आपको समझ में आ गया होगा। अब एक बात बहुत ध्यान से समझनी है, बहुत ध्यान से, जो भी आप एल्कीन बनाएंगे तो बिल्कुल नॉर्मल थी, आपने पानी यहाँ से बाहर निकाल दिया और डबल बॉन्ड आपने लगा दिया क्योंकि सिमेट्रिकल थी, दो ही कार्बन थे और कोई ऑप्शन भी नहीं था। आप तब भी एल्कीन बनाएंगे, आपका कोई भी क्वेश्चन गलत नहीं होगा। आपको क्या करना है, जितनी ज़्यादा सब्सटीट्यूटेड एल्कीन होगी उतना ज़्यादा जो प्रोडक्ट होगा वो स्टेबल होगा और आपका मेजर प्रोडक्ट भी वही होगा। सब्सटीट्यूटेड मतलब एग्जाम्पल समझना, एक तो क्या है, आप चार कार्बन ले लीजिए, पहले क्या ले लीजिए, चार कार्बन, ठीक है, ये OH है यहाँ पे, ठीक है, और ये H मतलब आप हाइड्रोजन पूरे कर लेना। अगर ये सिस्टम रहता है तो आप क्या करेंगे भाई, ये H2 यहाँ से बाहर निकाल देंगे और यहाँ डबल बॉन्ड बना देंगे, ठीक है ना। पर यहाँ अगर आप देखें एल्कीन सब्सटीट्यूटेड नहीं है, सिर्फ एक तरफ से है, मतलब ये कार्बन है ना, ये एल्कीन बनी है, तो इस कार्बन पे तो सब्सटीट्यूशन है, यहाँ सिर्फ आपको H मिलेगा, H की तो सब्सटीट्यूशन मानी ही नहीं जाती, मतलब ये मेजर प्रोडक्ट नहीं है। डबल बॉन्ड कहाँ पे आएगा बच्चों, यहाँ आएगा डबल बॉन्ड, ठीक है, यहाँ आएगा। अब देखो ये दो कार्बन है ना, इस कार्बन पे भी सब्सटीट्यूशन है और यहाँ पे भी सब्सटीट्यूशन है, तो ये क्या रह जाता है, मेजर प्रोडक्ट हो जाता है। अब इस बात को समझेंगे कि ये प्रोडक्ट कैसे बना है, ठीक है, तभी हम पढ़ेंगे ना हाइड्रोजन और एल्काइल जो शिफ्ट है वो हमें पढ़नी है, ठीक है। अब देखो डी सॉरी बच्चों, अब देखो डीहाइड्रेटिंग एजेंट कौन कौन से हैं, एक तो है एल्यूमिनियम हाइड्राइड, ठीक है, और या फिर आ, ये यूज़ किया जाता है फॉस्फोरिक एसिड के साथ साथ H three P O four के साथ इसको यूज़ किया जाता है, ठीक है, किसके साथ, H three P O four के साथ इसको यूज़ किया जाएगा। अब देखो आपको अब क्या समझना है, जो मेन है, आप प्रोडक्ट बना के दिखाएंगे कि क्या प्रोडक्ट यहाँ पे बनने वाला है, ठीक है। मैं दो, अ, जो रिएक्टेंट है वो लिखेंगे और उनके प्रोडक्ट आपको बताने हैं, और दोनों यहाँ पे जो मेन टॉपिक हमें पढ़ने वो हमारे कवर हो जाएंगे दोनों रिएक्शन में, ठीक है। एक तो आपके पास ये alcohol है बच्चों, आपको इसका प्रोडक्ट बताना है क्या बनने वाला है, और एक आपके पास जो रिएक्टेंट है वो कुछ ऐसा है, ठीक है। ये सी एच टू और ये है सी एच टू, यहाँ सी एच टू अभी लिखा था जो, ठीक है, सेम दोनों में एच टू एस ओ फोर है, यहाँ भी और ऊपर वाले में भी, ठीक है। अब ध्यान से देखो क्या प्रोडक्ट बनने वाला है, आप क्या प्रोडक्ट वहाँ बना सकते हैं, ठीक है। देखो सबसे पहले H positive आएगा, पहला स्टेप तो यही है कि ऑक्सीजन उसको लोन पेयर दे देगा और एच टू यहाँ से बाहर चला जाएगा, कार्बोकैटायन बन जाएगा। इसको बाहर निकाल दो, ये बन गया कार्बोकैटायन। कार्बोकैटायन अपने आप में बहुत ज़्यादा स्टेबल है क्योंकि थ्री डिग्री बना हुआ है, इससे ज़्यादा ऊपर तो आप कैसा ही कार्बोकैटायन बनाएंगे, बहुत स्टेबल बना हुआ है, ठीक है। अब आप क्या करने वाले हैं, अब आपके पास दो ऑप्शन है, इस वाले कार्बन का H लोगे या इस वाले कार्बन का H लोगे। अगर ये वाला H लोगे तो यहाँ पे डबल बॉन्ड आएगा, अगर इस वाले कार्बन का H बाहर भगाओगे तो डबल बॉन्ड यहाँ आएगा। तो अब ये देखना है कि कौन सी एल्कीन स्टेबल है, जो पहले यहाँ डबल बॉन्ड लगने वाला है वो वाली स्टेबल है या ये वाली स्टेबल है। क्या बोला था मैंने, क्या देख लो, सब्सटीट्यूशन देख लो, ठीक है। एक बार इसको सिंगल बॉन्ड मानते हुए और यहाँ हमने डबल बॉन्ड मान लिया। अब देखो इस कार्बन के और इस कार्बन को मानो, देखो यहाँ तो पूरी सब्सटीट्यूशन है, इस वाले कार्बन पे तो ये भी जुड़ा हुआ है, ये भी, ये सब कुछ जुड़ा हुआ है, पूरी सब्सटीट्यूशन है, पर इस कार्बन पे सिर्फ हाइड्रोजन है, मतलब ये एल्कीन स्टेबल नहीं है, ठीक है। दूसरा ऑप्शन देख लेते हैं पहले, जजमेंट बाद में देंगे, पहले देख लेते हैं। यहाँ पे डबल बॉन्ड है, अब इसको सिंगल मान लो, ठीक है। अब इस कार्बन के बीच में और इस कार्बन के बीच में सब्सटीट्यूशन देखना है। देखो इस कार्बन पे एक सी एच थ्री यहाँ है, एक सी एच थ्री यहाँ है, और इस कार्बन पे ये एक सी एच थ्री है, मतलब कि इस वाली एल्कीन में दोनों कार्बन सब्सटीट्यूटेड हैं, तो स्टेबल हो गई। बात समझ गए ना? ऐसे आपको चेक करना है प्रोडक्ट को। अब यहाँ देखो, यहाँ आपको सेम करना है, एच टू एस ओ फोर है, एच पॉजिटिव देगा, यहाँ लोन पेयर है, इसको दे दीजिए तो ये क्या बन जाएगा, यहाँ आ जाएगा कार्बोकैटायन बन जाएगा यहाँ, क्योंकि एच टू ओ बाहर जाएगा, ये बन गया है कार्बोकैटायन। बच्चों पर ये प्राइमरी है, मेरे पास एक ऑप्शन और है कि मैं इसको सेकेंडरी बना सकती हूँ, बना सकते हैं कि नहीं? इस पॉजिटिव अगर ये यहाँ पे आ जाए तो इस कार्बन की, इस कार्बोकैटायन की बल्ले बल्ले हो जाएगी। क्यों? क्योंकि ये प्राइमरी से सेकेंडरी बन जाएगा। पर अब आप सोच रहे हैं इसको कैसे करें, देखो क्या करें, इसके पास ये हाइड्रोजन है ना, मतलब इसको एक रखते हुए यहाँ देखो ये कर दें कि भाई ये हाइड्रोजन तो इस कार्बन के पास भेज दें, कैसे जाएगा और H पॉजिटिव नहीं जाएगा, H नेगेटिव, इलेक्ट्रॉन लेके जाएगा, इलेक्ट्रॉन यहाँ से लेके जाएगा और इस वाले कार्बन के पास भेज दें, इसका पॉजिटिव खत्म और ये बन जाएगा, यहाँ दो थे ना, ये हो जाएंगे तीन, और कार्बोकैटायन कर दो शिफ्ट यहाँ पे, यही तो हाइड्राइड शिफ्ट है। हाइड्राइड शिफ्ट मतलब H तो शिफ्ट कर दिया यहाँ पे और कार्बोकैटायन शिफ्ट हो गया इस कार्बन पे। अब देखो पहले कार्बोकैटायन था प्राइमरी, अब हो गया सेकेंडरी, ठीक है। अब आप क्या करेंगे, अब आप ये जो हाइड्रोजन है, अब फिर से आपके पास दो ऑप्शन है कि ये वाला हाइड्रोजन भेजें या ये वाला हाइड्रोजन भेजें। तो आपको करना क्या है, अब आपको करना है कि भाई अगर एक तो प्रोडक्ट आपके पास ये आने वाला है, ठीक है, और अगर आपने इस वाले हाइड्रोजन को भेजा इस वाले कार्बन के, तो आपके पास जो प्रोडक्ट आएगा वो आएगा ये। तो ये वाली स्टेबल है कि ये वाली स्टेबल है? ये मैंने पहले भी समझाया आपको कि देखो ये वाली सब्सटीट्यूटेड है ही नहीं, इस कार्बन के पास तो है सब्सटीट्यूशन, पर इस वाले के पास तो हाइड्रोजन ही रह गए। पर यहाँ देखो इसके पास भी सी एच थ्री है, इसके पास भी सी एच थ्री है, तो सब्सटीट्यूशन हो गई ना। तो आपको ध्यान रखना, ये दोनों बातें ध्यान रखनी है, जिससे जो कंसेप्ट है वो आपका क्लियर हो जाएगा। है बहुत सिंपल, पर आपको समझ में आएगा। जो बेसिक है वो आपको समझ में आएगा तो आप कैसा भी क्वेश्चन सॉल्व कर लेंगे, और बेसिक नहीं आएगा तो आप यही समझेंगे कि भाई ये ओ एच यहाँ पे था, यहाँ कैसे हाइड्रोजन चला गया। ये इसमें कंफ्यूज नहीं होना है, आपको ये भी सोचना है यहाँ शिफ्ट भी हो सकती है, ठीक है। ये हाइड्राइड शिफ्ट थी, अब हम मिथाइल शिफ्ट को पढ़ेंगे। आपके पास कुछ ऐसा है, जो रिएक्टेंट है ये सी एच थ्री है, और अब की बार यहाँ कार्बन पे ओ एच लगा हुआ है, ठीक है। अब पहला स्टेप तो वही है, पानी बाहर निकाल दो, ठीक है, पानी बाहर निकाल दिया और यहाँ पे आ गया है पॉजिटिव, ठीक है। जहाँ ओ एच है उसको मतलब जो H S O four H positive देगा उसको एच, आ, पानी बा, बन, बना के बाहर निकाल देना, ठीक है, ये बन गया। अब आपको क्या देखना है, हाइड्राइड शिफ्ट तो पॉसिबल है ही नहीं क्योंकि यहाँ तो हाइड्रोजन है ही नहीं, सीधा जो ग्रुप जुड़ा हुआ है वो जुड़ा हुआ है सी एच थ्री। ध्यान से देखो, कार्बोकैटायन यहाँ है तो आप देखोगे भाई ये तो फिर टू डिग्री का, ये तो स्टेबल है। मेरे पास एक बहुत अच्छा ऑप्शन है कि क्या करें कि इस सी एच थ्री को तो यहाँ भेज दूँ इस कार्बन के पास, और ये जो कार्बोकैटायन है वो आ जाए यहाँ पे, तो ये थ्री डिग्री का कार्बोकैटायन बन जाएगा। देखो ये कार्बन के ऊपर पॉजिटिव चार्ज है, ये खुद कितने कार्बन से जुड़ा है, एक, दो और तीन, तो इससे ज़्यादा स्टेबल तो हम क्या ही लेंगे, है ना। तो ये स्टेबल बन गया, तो हम कार्बोकैटायन यहाँ रखेंगे। फिर हमें दूसरी बात क्या सोचनी है, कार्बोकैटायन तो हमने स्टेबल कर लिया, फिर हमें ये सोचना है कि जो एल्कीन बनाने के लिए जो अब जो हाइड्रोजन भेजना है वो इस वाले कार्बन का भेजें या इस वाले कार्बन का भेजें। अगर देखो इस वाले कार्बन का भेजते हो तो डबल बॉन्ड यहाँ आएगा, ठीक है, यही आने वाला है। एक तो एल्कीन ये बनेगी, और अगर मैं इस वाले इस वाले कार्बन का हाइड्रोजन भेजें हम तो यहाँ क्या बन जाएगा, ये कुछ ऐसा बनेगा। तो एक तो एल्कीन बनी है ये, एक एल्कीन बनी है ये, स्टेबल कौन सी है देखो, आपको ये कार्बन देखना है ना, ये दोनों कार्बन देखो, यहाँ सब्स्टिट्यूशन है, ठीक है, ओके रिपोर्ट है, इस कार्बन पे भी सब्स्टिट्यूशन है, बहुत अच्छी बात है, ठीक है। अब यहाँ देखो, हमें ये दो कार्बन देखने हैं, ठीक है, इस कार्बन पे तो ये सब्स्टिट्यूशन है, इस कार्बन पे तो नहीं है, तो इसका मतलब ये स्टेबल नहीं है, यही बनेगा। और पहले वाले में हमने हाइड्राइड शिफ्ट कराई थी, और यहाँ पे हमने क्या शिफ्ट कराया है, यहाँ पे हमने मिथाइल शिफ्ट कराई है, तो इसको मिथाइल शिफ्ट बोलते हैं। और इन दोनों को ही एक नाम और दिया जाता है, वन टू शिफ्ट। वन टू क्यों बच्चों? देखो एडजेसेंट पोजीशन ही है तो ना, मान लो ये वन है ये टू है, तो हम वन टू शिफ्ट बोल रहे हैं इसको, बस इतनी सी बात है। तो कई बार क्वेश्चन आ जाता है वन टू शिफ्ट बताओ क्या होती है, या फिर हाइड्राइड शिफ्ट बता दो, उसके ऊपर कोई एग्जाम्पल दे के बताओ, या फिर मिथाइल शिफ्ट बताओ, या फिर अपना डिहाइड्रेशन, या फिर सेटजेफ रूल, कई तरीके से एक ही क्वेश्चन पूछा जाता है। ठीक है, आपको समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट लेक्चर में हम डाईहाइड्रिक alcohol को कंप्लीट करेंगे।